अपनी शम्ता पहचानो एक गाह में एक आलसी आदमी रहता था वह कुछ कामदाम नहीं करता था बस दिन बर निटला बैटकर सोचता रहता था कि किसी तरह कुछ काने को मिल जाए एक दन वह यूँ ही गुमते गुमते आम के एक बांग में पहुंच गया वहां रसीले आम से लद्दे कहीं पेड़ते रसीले आम देख उसके मूँ में पानी आ गया और आम तोड़ने वह एक पेड़ पर चड़ गया लेकिन जैसे ही वह पेड़ पर चड़ा बाग का मालिक वहां आ पहुंचा बाग के मालिक को देख आलसी आदमी डर गया और जैसे तैसे पेड़ से उतर कर वहां से बाग कड़ा हुआ बागते बागते वह गवाव के बाहर स्तित जंगल में जा पहुंचा वहां बुरी तरह से तक गया था इसलिए एक पेड़ के नीचे बैटकर सुस्ताने लगा तबी उसकी नजर एक लोमडी पर पड़ी उस लोमडी की एक टांग तूटी हुई थी और वह लंगडा कर चल रही थी लोमडी को देख आलसी आदमी सोचने लगा कि ऐसी हालत में भी इस जंगली जानवरों से बरे जंगल में ये लोमडी बच कैसी गई इसका अब तक शिकार कैसे नहीं हुआ जिग्यासा में वह एक पेट पर चड़ गया और वहां बैटकर देखने लगा कि अब इस लोमडी के साथ आगे क्या होगा कुछी पल बीते ते की पूरा जंगल शेर की बयंकर दहड से गुंज उठा जैसे सुनकर सारे जानवर धर्क कर बागने लगे लेकिन लोमडी अपनी तूटी टांग के साथ बाग नहीं सकती थी वह वहीं कडीत रही शेर लोमडी के पास आने लगा आलसी आदमी ने सोचा की अब शेर लोमडी को मार कर का जाएगा लेकिन आगे जो हुआ वह कुछ अजीब था शेर लोमडी के पास पहुंच कर कड़ा हो गया उसके मूँ में मामस का एक टुकडा था जिससे उसने लोमडी के सामने गिरा दिया लोमडी इमिनान से मामस के उस तुकडे को काने लगी तोड़ी देर बाद शेर वहां से चला गया यह गटना देख आलसी आदमी सोचने लगा की बगवान सच में सर्वे सर्वा है उसने दर्ती के समस्त प्रानियों के लिए चाहे वह जानवर हो या इंसान काने पेने का प्रबंद कर रखा है वह अपने गर लोट आया गर आकर वह दो तीन दिन तक बिस्तर पर लेट कर प्रतिक्षा करने लगा की जैसे बगवान ने शेर के द्वारा लॉम्डी के लिए बोजन बिजवाया था वैसा ही उसके लिए भी कोई ना कोई काने पीने का सामान ले आएगा लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ बूक से उसकी हालत कराब होने लगी आकरकार उसे गर्म से बाहर निकलना ही पड़ा गर्म के बाहर उसे एक पेड के नीचे बैटे हुए बाबा दिकाई पड़े वह उनके पास गया और जंगल का सारा व्रतान्त सुनाते हुए बोला बाबा जी बगवान मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे है उनके पास जानवरों के लिए बोजन का प्रबांद है लेकिन इंसानों के लिए नहीं बाबा जी ने उत्तर दिया बेटा ऐसी बाद नहीं है बगवान के पास सारे प्रबांद है दूसरों की तरह तुम्हारे लिए भी लेकिन बात यह है कि वे तुम्हें लोमडी नहीं शेर बनना चाते है सीख हम सबके बीतर शमताओं का आसन बंडार है बस अपनी आग्यनत वाशा हम उन्हें पैचानना नहीं पाते हैं और स्वायम को कमतर समझ कर दूसरों की साहता की प्रतिक्षा करते रहते हैं स्वायम की शमता पैचानिये दूसरों की साहता की प्रतिक्षा मत करिये इतना साशम बनिये की आप दूसरों की साहता कर सके